नमस्कार दोस्तों, SSC GD 2025 का NOTIFICATION आ चुका है और ये NOTIFICATION रात में आया था। मैं अभी आपको इसके बारे में कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं कि NOTIFICATION में आ, क्या हमारा syllabus रहने वाला है, क्या हमारी योग्यता रहेगी, कितने पद आए हुए हैं और पढ़ाई कैसे करनी है, कितना लेवल जाता है, सब कुछ बात करेंगे आज की इस वीडियो में। चलिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं, ये देखते हैं कि सर फॉर्म कब से भरे जाएंगे। यहां पर अगर आप देखेंगे तो कल की तारीख रात में ही NOTIFICATION आ गया था, तो कल 5 तारीख से ही फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं और ये भरे जाएंगे भैया आपको 14 तारीख तक, अगले महीने की 14 तारीख तक भरे जाएंगे, मतलब 14 अक्टूबर तक आप इसके फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं कहूंगा कि इसी महीने में फॉर्म भर दीजिएगा। एसएससी के हर एक फॉर्म में लास्ट में जब फॉर्म भरने की बारी आती है या आप फॉर्म भरने जाते हैं तो अधिकांशतः फॉर्म में या तो सर्वर डाउन चलता है या किसी कारण से फॉर्म नहीं डल पाता है। तो ध्यान रखें इसी महीने आपको फॉर्म भर देना है, क्योंकि अच्छा खासा एक महीने से भी ज़्यादा का समय मिला हुआ है। दूसरी बात अगर हम करें तो <clears throat> इसमें दिया गया है कि लास्ट तारीख जो है आपकी 14 अक्टूबर है और इसमें संशोधन की भी अपडेट एसएससी ने यहाँ पर बता दी है कि संशोधन भी आप कर सकते हैं। मान लो कोई गलती से अगर आपने किसी पर टिक कर दिया है और उसको अगर संशोधित करना चाहते हैं तो 2 तारीख दी गई है, एक 5 तारीख और 7 तारीख। 5 तारीख और 7 तारीख को आप संशोधन संशोधन भी कर सकते हैं अगर आपके द्वारा अगर कोई जानकारी गलत दी जाती है तो, ठीक है। इसको आप 5 से 7 तारीख के बीच में संशोधित कर सकते हैं। बाकी अगर इसके एग्जाम की हम बात करें तो ये आपका 2025 में जनवरी और फरवरी महीने में बताया गया है। डेट नहीं है लेकिन मंथ बता दिया है कि जनवरी और फरवरी में ये आपकी एग्जाम हो सकती है। मतलब अगर मोटा मोटा माने तो अभी आपका आ, सितंबर चल रहा है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, तीन साढ़े तीन महीने आपको लगभग पूरे मिल रहे हैं। 4 भी अगर आप मानो तो कोई दिक्कत नहीं है। जनवरी और फरवरी में से कभी भी आपकी एग्जाम डेट आ सकती है, ऐसा कहा गया है, ठीक है। चलिए इसके बारे में थोड़ा और जानते हैं सर। टोटल इसके जो पद आए हुए हैं वो है 39,481। लास्ट टाइम तो 25,000 के आसपास टोटली पद आए थे और फिर बाद में बढ़कर वो 50,000 के समथिंग हुए थे। सोचिए इस बार तो पहले ही जब NOTIFICATION आया है तभी 40,000 के आसपास पद आ गए हैं। और SSC GD की हर बार अगर आप देखोगे तो पद में वृद्धि होती रहती है। इस बार भी अगर होती है तो सोच लीजिए 40,000 तो ऑलरेडी आ चुके हैं, अगर 10,000 भी और बढ़ते हैं तो पिछले बार जैसा 50,000 का आंकड़ा तो ये टच कर ही लेगा। ना भी बढ़े तो अपने आप में बहुत अच्छे पद है, 40,000 के समथिंग पद है। अलग अलग सब आप देखेंगे यहां पर तो पद दिए गए हैं, बीएसएफ के पद अलग से दिए गए हैं, देखेंगे आप अगर वहां देखेंगे तो 15,000 लगभग 15,500 के आसपास बीएसएफ के पद है, सीआईएसएफ के पद 7,145 है और ऐसे ही हर एग्जाम के C CRPF, SSB, ITBP, AR, SSF, NCB और कुल मिलाकर आपके 39,481 पद हैं। अब मेल के अलग है, फीमेल के अलग है, एसटी के अलग है, ओबीसी के अलग है, सबके अलग अलग पद यहां पर आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। ये मेल का, ये फीमेल का है। लेकिन आप लोगों को कि अलग अलग तो एग्जाम होती नहीं है, SSC GD एक ही एग्जाम होती है और उस एग्जाम में आप लोगों को ये प्रेफरेंस डालना पड़ता है कि आपको कौन से प्रेफरेंस पहले चाहिए। सर आपका अगर इच्छा है कि मुझे बीएसएफ में ही जाना है तो सबसे पहले आप बीएसएफ का प्रेफरेंस देंगे, सीआईएसएफ का दोगे, सीआरपीएफ का दोगे, ऐसे प्रेफरेंस डालना पड़ता है। आगे मैं बात करूंगा प्रेफरेंस की। प्रेफरेंस के लिए मैंने एक वीडियो भी बनाया है, मैं उसको भी बता दूंगा आपको, आपकी, ताकि आप उसको देख ले। अगर इसकी सैलरी की बात करो तो देखो पे स्केल यहां पर दिया गया है आप लोगों का। लेवल वन की जो जॉब है अट्ठारह हजार से छप्पन हजार नौ सौ तक की इसमें सैलरी आप लोगों की बन सकती है। अलग अलग, क्योंकि बीएसएफ सीआईएसएफ सबकी अलग अलग कुछ थोड़ा कम ज्यादा रहता है, इसलिए अगर आप बात करें एनसीबी एंड एनसीबी की अगर बात करें, यहां पर देखिए ये जो नारकोटिक ब्यूरो करके जो एक एग्जाम होती है, मतलब ये पद होता है, उसके अंदर जो सैलरी होती है ना वो यहाँ पर लेवल थ्री के हिसाब से इक्कीस हजार सात सौ से उनसत्तर हजार सौ तक की सैलरी आप यहाँ पर बन सकती है। कुल मिलाकर बहुत अच्छी जॉब है, सैलरी भी अच्छी खासी है और इन सारे पद के बारे में जानकारी भी मैंने दे रखी है ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि हमें काम क्या करना है, किस फील्ड में जाना है और काम क्या रहेगा। ठीक है, उनचालीस हजार अपने आप में बहुत अच्छी वैकेंसी है। आगे अगर हम बात करें, सबसे पहले मैं बता देता हूं इसकी हम क्लास शुरू करने वाले हैं। देखिए यूट्यूब पर यह क्लासेस रहेगी और ये मंडे से आप लोगों की क्लासेस शुरू हो रही है। ठीक है, सोमवार से आप लोगों की ये क्लास शुरू होगी। अभी हमने दो क्लास शुरू कर रहे हैं क्योंकि बाकी टीचर्स थोड़ा कोर्स फिनिश कर रहे हैं, जैसे ही फिनिश हो जाएगा उसके बाद उनकी क्लासेस लगे। आप अभी ध्यान देंगे तो रीजनिंग की क्लास मेरी जो होगी वो SSC GD के लिए सुबह दस बजे होगी और मैथ्स की क्लास जो है ना वो SSC GD के लिए शाम को होगी। एक बात और ध्यान रखें, SSC GD के लिए सर की जो क्लास रहेगी वो डेली आपको सात या आठ बजे के समथिंग वीडियो मिलेगी इसकी डेली, और ये क्लासेस आपकी चैप्टर वाइज रहेगी। हमारा इस बार लक्ष्य है कि आप लोगों में, आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा सिलेक्शन हम SSC GD में दिलवाएं। ठीक है, और इसके लिए हम पूरी मेहनत करेंगे। सबसे पहले हम चैप्टर वाइज पढ़ाएंगे और फिर आप लोगों के जो प्रीवियस ईयर हैं या प्रैक्टिस हैं बहुत भरपूर करवाएंगे और इस बार सिलेक्शन दिलवा देंगे। जो लोग सोच रहा है कि सर मेरा सिलेक्शन दो साल हो गए, तीन साल हो गए, एक साल हो गया, या पहली बार भी अगर तैयारी कर रहा है तो उसका इसमें हम सिलेक्शन देने की पूरी कोशिश में जुटे हुए हैं। ठीक है, चलिए आगे अगर बात करें इसमें तो सर इसमें एज लिमिट जो होती है ना वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है। देखो एज लिमिट पर आइए, अगर आपकी एज लिमिट 18 साल से 23 साल तक है तो आप सभी लोग इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एज में रिलैक्सेशन भी होता है, छूट भी होती है। अगर मान लीजिए आप एससी और एसटी कैटेगरी से आते हैं तो आपको पांच साल की छूट मिलती है। मतलब अगर आप हाईएस्ट एज में 23 साल में पांच और जोड़ोगे तो कितना हो गया, अट्ठाईस साल। अगर आपकी एज 28 साल है तो भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अगर आप ओबीसी वाले हो तो तीन साल की छूट मिलती है, मतलब तेईस में तीन जोड़ोगे छब्बीस साल अगर आपकी उम्र है तो भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। और अलग अगर आपको एक सर्विसमैन है तो भी आपको अलग से इसमें छूट मिलती है अपनी पूरी जॉब करने के बाद, रिटायरमेंट के बाद। ठीक है, तो ये होता है सर। अच्छा, एसएससी की हर एक एग्जाम की जो फीस होती है ना वो सिर्फ सौ रुपए होती है। मतलब जो बंदा अगर सिर्फ चाहे कि मैं एसएससी की एग्जाम देने की ला, लायक हूं कि नहीं, सिर्फ ट्राई भी करना चाहता हूं, तो सिर्फ सौ रुपए ही उसकी। और ये सौ रुपए भी सबके लिए नहीं है, ये एस टी एस सी और वुमन के लिए तो है ही नहीं, सिर्फ ये आप समझ लीजिए ओबीसी बॉयज और जनरल के लिए है ये सौ रुपये फीस। यहां पर क्लियरली लिखा हुआ है कि एस टी, एस सी और आप लोगों का जो वुमन है उनके लिए ये कोई फीस नहीं होती है, ठीक है। चलो सौ रुपये यहां पर टोटल फीस होती है। अगर आगे हम बात करें एज जो काउंट होगी वो कहां से होगी सर, तो यहां पर एज आपकी काउंट होगी सर एक एक दो हजार पच्चीस, मतलब कि एक जनवरी 2025 से पहले या एक जनवरी 25 के बाद आप लोगों को यहां पर एज का बड़ा ध्यान रखना है। 18 साल से आप लोगों को 23 साल के बीच में आना है अगर आप जनरल वाले हैं तो। ये पांच साल तीन साल का रिलैक्सेशन अगर आप देखें, मान लीजिए आपकी आपकी उम्र है 26 साल, अब 26 साल कब तक काउंट की जाएगी, एक एक दो हजार पच्चीस के अनुसार काउंट की जाएगी। अगर आप इसके बाद अगर जन, इसके बाद अगर आपका 26 साल से अगर आप बड़े निकल गए, या अगर यहां पर दिया हुआ है पूरा कि किस डेट से किस डेट में आपका जन्म होना चाहिए, वरना आप लोगों को हमने कैलेंडर वाले टॉपिक में पढ़ाया है कि आपकी उम्र निकालने का सही तरीका क्या है, आप देख लीजिएगा। वो टेंथ पास होने चाहिए आप, सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट। अगर आप दसवीं पास हैं तो आप इस परीक्षा में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आपकी जो आपकी जो एज है मैंने बता दी है, 18 से 23 साल नॉर्मली होती है, लेकिन तीन साल और पांच साल का रिलैक्सेशन मिलता है। अगर आप ट्वेल्थ हैं, बीएससी हैं या और कुछ कर रखा है तो भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम आप लोगों का टेंथ पास तो होना चाहिए। और टेंथ पास भी अच्छा, सॉरी शायद मैंने यहां पर देखा नहीं, अच्छा ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन लिखा था, मतलब एक एक दो हजार पच्चीस के हिसाब से तो आपका टेंथ का रिजल्ट इसने कहा है। मान लो अगर अभी आप टेंथ में हैं और आपका रिजल्ट अगर एक एक दो हजार पच्चीस से पहले आ जाता है तो आप डेफिनेटली इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर एक एक पच्चीस के बाद आता है तो फिर आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है। एज शायद हमने अभी देखी, यहां पर लिखा हुआ है पूरा, ये देखिएगा कि एक एक दो हजार सात से पहले आपका जन्म नहीं होना चाहिए और एक एक दो हजार पच्चीस से एक एक दो हजार पच्चीस के बाद आप लोगों, मतलब एक एक दो हजार पच्चीस आप लोगों की यहां पर काउंटिंग होगी। आप एक एक पच्चीस तक आराम से इसमें 26 साल, 23 साल या 28 साल के हो जाने चाहिए अपने कैटेगरी के हिसाब से, ठीक है। चलिए अगर आगे हम बात करें तो यहां पर और क्या रह रहा है, देखिए अगर आपके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है ना तो आपको बहुत बेनिफिट है। अगर आपके पास एनसीसी का ए, बी या सी सर्टिफिकेट है तो आप लोगों की जो रिटन एग्जाम होगी उसमें जो टोटल अस्सी अस्सी प्रश्न आते हैं और 160 नंबर का ये पेपर होता है, तो उस 160 नंबर में आपको 5% एक्स्ट्रा जो है जुड़ते हैं नंबर एनसीसी सी सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो। अगर आपके पास एनसीसी बी सर्टिफिकेट है तो 3% नंबर आपके एक्स्ट्रा जुड़ते हैं, और अगर एनसीसी ए सर्टिफिकेट है तो 2% नंबर आपके एक्स्ट्रा जुड़ते हैं। मतलब ये अपने आप में बहुत अच्छी बात है, आपको 4 नंबर, 5 नंबर या डेढ़ दो नंबर का फायदा हो जाता है सर अगर आपके पास कोई एनसीसी का सर्टिफिकेट है तो, ठीक है। चलिए अगर हम आगे बात करें, इसका जो syllabus होता है वो बहुत ही आसान होता है। मेरे हिसाब से सबसे आसान पेपर है। अगर आप थोड़ी मेहनत करते हो तो आप आराम से SSC GD की वर्दी में दिख सकते हो कुछ दिन बाद।
जनरल <clears throat> देखिए general general intelligence and reasoning, मतलब ये रीजनिंग का पार्ट आता है, 20 क्वेश्चन आते हैं सर, 40 नंबर इसके टोटल मिलते हैं, मतलब हर क्वेश्चन के 2 नंबर होते हैं। 20 क्वेश्चन, एक क्वेश्चन 2 नंबर का, 40 नंबर की रीजनिंग आती है। जीके भी आप लोगों का 20 क्वेश्चन आएंगे, 40 नंबर का, मतलब हर क्वेश्चन 2 नंबर का। इसी प्रकार मैथ्स भी आपके 20 क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन के 2 नंबर, मतलब 40 नंबर मैथ्स के। और इंग्लिश या हिंदी का भी आपके पास एक चुनने का ऑप्शन होता है, या तो आप इंग्लिश अच्छा पढ़ते हैं आप इंग्लिश ले लीजिए, या अगर आपका हिंदी अच्छा है आप हिंदी ले लीजिए। दोनों की जरूरत नहीं है, दोनों को दोनों पेपर में नहीं आते हैं। आप या तो इंग्लिश चुन सकते हैं या हिंदी चुन सकते हैं, और जो चुनोगे उसके 20 क्वेश्चन आएंगे और इसके भी 40 नंबर, मतलब हर क्वेश्चन 2 नंबर का मिलेगा। कुल मिलाकर सर आपके पास 20 20 20 20 80 नंबर का पेपर होता है, 80 क्वेश्चन का पेपर होता है और 160 नंबर आप लोगों के टोटल बनते हैं यहाँ से। और इसकी जो कट ऑफ है ना वो 120 या उससे ज़्यादा ही जाती है, क्योंकि बहुत सारे लोग इसमें फॉर्म भरते हैं और आराम से आ भी जाते हैं, क्योंकि बहुत अच्छा, बहुत ही मिनिमम लेवल इसका होता है एग्जाम पैटर्न का। अच्छा एक बात ध्यान रखिए, इसमें 60 ही मिनट मिलते हैं, 80 क्वेश्चन टोटल होते हैं, मतलब हर क्वेश्चन को करने के लिए 1 मिनट पूरा नहीं होता है, उससे कम समय होता है, ठीक है। तो जितनी ज्यादा हम प्रैक्टिस करेंगे ना उतना हम कम समय में क्वेश्चंस को बना पाते हैं। और मैथ्स रीजनिंग में पूरे में से पूरे लोग लाते हैं नंबर। रही बात जीके और हिंदी की, तो हिंदी लगभग मुझे लगता है जो हिंदी सिलेक्ट करेंगे उन सबकी हिंदी आसानी होती है और हिंदी इसमें आसान ही पूछी जाती है। तो ये समझ लीजिए इनके अगर आप पूरे में से पूरे नंबर लाते हो, हिंदी अगर आपको आसान लगती है तो भैया 4 तिया 12, 120 नंबर तो आपके वैसे ही बन जाते हैं। जीके अगर आप ठीक ठाक तरीके से पढ़ लेते हो तो 40 नंबर का जीके आता है। अब आप खुद समझदार हैं आगे। बस इसमें एक ही छोटी सी प्रॉब्लम है कि आप तुक्का नहीं लगा सकते, क्योंकि इसमें माइनस मार्किंग होती है। 0.25 की यहां पर माइनस मार्किंग होती है। अगर एक क्वेश्चन सही करोगे तो आपको 2 नंबर मिलेंगे, लेकिन अगर आपने कोई एक क्वेश्चन गलत कर दिया तो उसका 0.25 उस सही नंबर में से कटेगा भी सही, ठीक है। चलिए साहब, इसलिए यहां तुक्का नहीं लगा सकते। सिलेबस बहुत आसान है। यहां का अगर आप सिलेबस देखोगे तो आपको शायद थोड़ा सा कम समझ में आएगा। सिलेबस के ऊपर हम कंप्लीट अपनी अपनी क्लासेस में बता देंगे कि कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, या इंपॉर्टेंट तो क्या, कौन कौन से टॉपिक आपसे पूछे जाते हैं, क्योंकि बहुत कम ही टॉपिक होते हैं, ठीक है। 17, 18 या 20 टॉपिक आप मिनिमम मैक्सिमम मान लीजिए, उतने ही टॉपिक आप लोगों के एग्जाम में आते हैं, ठीक है। यहां पर भी अगर आप देखें तो आराम से इसको पढ़ सकते हैं। इसको हम पीडीएफ डलवा देंगे टेलीग्राम ग्रुप में और व्हाट्सएप चैनल दोनों पर डलवा देंगे। मैथ्स का, <clears throat> रीजनिंग का, और यहां पर दो और थे, एक था आप लोगों का जीके का और एक है आपका हिंदी और इंग्लिश का। हिंदी और इंग्लिश का कोई सिलेबस दिया नहीं जाता है, सिर्फ ऐसा कह दिया जाता है कि सिंपल हिंदी आएगी या सिंपल इंग्लिश आएगी। वैसे ही हम आगे बढ़ते हैं, क्योंकि ये तो सिलेबस हम 13 या 14 टॉपिक के हिसाब से ही बता रहे हैं। यहां पर जो दिए हुए हैं ना उन टॉपिक को तो आपको शायद समझ में नहीं आएगा कि ये कौन सा टॉपिक है। अपनी अपनी क्लास में हम लोग बता देंगे जैसा कि मैंने बताया है। अच्छा, इसमें फिजिकल <clears throat> भी होता है। फिजिकल अगर आप ध्यान से दें देखिए तो ये फिजिकल जो है मेल के लिए मैं बता रहा हूं, इसमें रनिंग होती है। आप लोगों को ना पांच किलोमीटर दौड़ना है चौबीस मिनट में, मतलब दौड़ना नहीं है, ये सिर्फ चलना है। आप पांच किलोमीटर की रनिंग चौबीस मिनट में निकालेंगे, आराम से निकल सकती है। अगर आप फीमेल हैं तो आप 1.6 किलोमीटर, मतलब कि 1.6 किलोमीटर आपको साढ़े आठ मिनट में निकालना है, आराम से ये भी हो सकता है। और यहाँ पर कुछ ऐसे भी एरिया होते हैं जहां पर थोड़ा सा रिलैक्सेशन होता है, जैसे यहाँ पर लद्दाख रीजन लिखा हुआ है, कुछ पहाड़ी इलाकों के लिए यहाँ फिजिकल में भी थोड़ा सा रिलैक्सेशन होता है, ठीक है। अगर हम बात करें सर, यहां पर हमने बात की ये देखिए मेल और फीमेल की, और ये हम बात कर रहे हैं लद्दाख रीजन वाले की। तो अगर आप लद्दाख से हैं तो भाई आप मेल हैं तो 1.6 किलोमीटर आपको 7 मिनट में निकालना है, और अगर आप फीमेल है तो 800 मीटर आपको 5 मिनट में निकालना है, ठीक है। ये तो हो गई सर रनिंग की बात। अगर हम आगे बात करें तो इसमें होता है आपका हाइट, हाइट मेजरमेंट की जाती है। अगर आप मेल हैं तो आपको 170 सेंटीमीटर आपकी हाइट चाहिए, और अगर आप फीमेल हैं तो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर आपकी हाइट चाहिए। इसमें भी रिलैक्सेशन होता है, जाहिर सी बात है। आप यहां देखेंगे तो भैया एक देखिए ये लिखा <clears throat> ST वालों के लिए यहां पर रिलैक्सेशन है कि भैया अगर आप मेल है तो एक सौ बासठ दशमलव पांच सेंटीमीटर आपकी हाइट होगी तो चल जाएगा, फीमेल है तो डेढ़ सौ सेंटीमीटर आपकी हाइट होगी तो चल जाएगा। वैसे ही अलग अलग यहाँ पर फिर देखिए कुछ एरियाज हैं, ये जैसे कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है, या फिर यहाँ पर फिर से जैसे आपका आ जाता है, ये देखो गोरखा आगे आ जाता है आप लोगों का, मैं शायद यहाँ पर थोड़ा ब्लर की वजह से देख नहीं पा रहा हूँ, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, बाकी मैंने कहा ना अभी कि ये पहाड़ी एरियाज जो होते हैं इनके लिए अलग से रिलैक्सेशन होता है। एक सौ पैंसठ इनमें मेल की हाइट मांगी जाती है और एक सौ पचपन इनमें फीमेल की हाइट मांगी जाती है, ठीक है। आप इसको पढ़ लीजिएगा, मैं मैं टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल पर डलवा दूंगा इसको। हालांकि मैंने पूरी पीडीएफ तो कल रात में ही डलवा दी थी। देखिए आगे अगर हम बात करें, चेस्ट भी यहां पर नापा जाता है। भैया अस्सी सेंटीमीटर का आपका चेस्ट नॉर्मली होना चाहिए, अस्सी से अगर ज्यादा है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जितना भी सेंटीमीटर का आपका चेस्ट है वहां से आपको पांच सेंटीमीटर एक्स्ट्रा फुलाना पड़ेगा। मान लीजिए आपका अस्सी सेंटीमीटर है तो आपको फुलाने के बाद पचासी सेंटीमीटर करना पड़ेगा। अगर आपका बयासी चेस्ट है तो भैया पांच सेंटीमीटर उसमें जोड़कर सत्तासी आपको करना पड़ेगा, ठीक है। एक्स्ट्रा आप लोगों को क्या करना पड़ेगा भैया, पांच सेंटीमीटर फुलाना भी पड़ेगा। यहां पर अगर आप देखें तो अलग अलग फिर इसमें भी रिलैक्सेशन है। रिलैक्सेशन तो आपको हर जगह देखने को मिलेगा सर। ये रही मेन चीज, जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपके सामने ये आएगा और यही आपको तय करवाएगा कि अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आप कहां जाओगे अपनी पोस्ट प्रेफरेंस के आधार पर। पोस्ट प्रेफरेंस में यहां पर देखिए A B C D E F G और एच दिया गया है। आपको यह देखना है कि सर मुझे सबसे पहले क्या लेना है, और बहुत सारे लोग यहां पर वैकेंसीज के हिसाब से जाने की कोशिश करते हैं जो कि गलत है। वैकेंसीज के हिसाब से मत जाइए, वैकेंसीज के हिसाब से तो हर व्यक्ति जाता है। आप लोगों को अपने जो आपको एम है, आपका लक्ष्य है, उस हिसाब से जाना है। अगर आपका बीएसएफ लक्ष्य है तो सबसे ऊपर आप बीएसएफ को रख सकते हैं। अगर आपका इच्छा है कि सर मैं तो आईटीबीपी में जाना चाहता हूं, आप यहां जाइए। सर इन बारे में पहले पता तो होना चाहिए ना, तब जाकर हम कहीं जाने की सोचेंगे भी सही। तो इसके लिए मैंने कंप्लीट एक वीडियो बनाई है। मैं इस वीडियो के लास्ट एंड में स्क्रीन पर वो वीडियो शो करवा दूंगा ताकि आपको ये पता चल जाए कि ये सारी चीजें क्या होती है। कम से कम पता रहेगा तो आपको ये तो जानकारी रहेगी कि हमें आगे जाकर जॉब अगर करनी है तो किस फील्ड में जाना है। प्रेफरेंस सबसे इंपॉर्टेंट होगा। अगर आपको सीआरपीएफ पहले चॉइस चॉइस करना है, फिर सीआईएसएफ, फिर बीएसएफ। किसी की इच्छा होती है कि नहीं सर मेरे घर वाले बीएसएफ में नहीं भेजेंगे तो बीएसएफ सबसे लास्ट में कर दो। किसी की इच्छा है सर मैं एसएसएफ में जाना चाहता हूँ, सर मैं एनसीबी में जाना चाहता हूँ, सर दारू वारू पकड़ना चाहता हूँ, है ना। तो भाई साहब कहने का ये मतलब है कि ये सारे प्रेफरेंस के हिसाब से चलेंगे। प्रेफरेंस डालना बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से डालना। बाद में जाकर अगर आप ये सोचो कि सर मेरा प्रेफरेंस में गलत डाल दिया तो कुछ नहीं हो सकता है। अच्छा, SSC GD की कंप्लीट तैयारी के लिए हमने एक बैच लॉन्च किया है। अभी न्यू बैच, ये वीओडी बैच है कंप्लीट। आप अगर यहां देखेंगे ना तो ये कंप्लीट बैच SSC GD का 499 इसकी फीस दिख रही है। लेकिन कल था भैया शिक्षक दिवस, और शिक्षक दिवस के उपलक्ष्य में हमने एक ऑफर रखा था कि 30% इन फीस पर भी एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल रहा है। हमें पूरी उम्मीद थी कि कल ही NOTIFICATION आ जाएगा, लेकिन बहुत लेट आया, तब तक हम घर जा चुके थे। आज मैं वीडियो बना रहा हूं, इसलिए वो ऑफर आज भी अप्लाई आप कर सकते हैं। आप लोगों को हर बैच पर अभी भी आज के दिन और स्पेशल आज के दिन ही एक्स्ट्रा दिया जा रहा है ये छूट, एक्स्ट्रा 30% ऑफ मिल रहा है। आपको एक कूपन कोड अप्लाई करना है और आपको इस या हर बैच पर आपको 30% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। ठीक है, SSC GD की हमने इसमें कंप्लीट तैयारी करवा रखी है। लेटेस्ट पैटर्न के हर एग्जाम जो आपकी एसएससी एग्जाम लेती है उनके क्वेश्चंस को हमने इसमें करवाया है, और जितने भी टॉपिक आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाते हैं उन टॉपिक को पूरा कंप्लीट पढ़ा रखा है। पीडीएफ क्लास नोट्स इसमें अलग से मिलेगा, प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस अलग से मिलेंगे, चैप्टर वाइज टेस्ट अलग से मिलेंगे, और तो और हमने 25 टेस्ट सीरीज हमारे पास जो थी वो हमने इसमें फ्री कर दी है। ठीक है, तो ये सब कुछ आपको इस बैच में मिलेगा। अगर आप बिल्कुल सीरियसली हैं और चाहते हैं कि सर 2025 की शुरुआत में मैं अपने माता पिता को एक गिफ्ट देना चाहता हूं, तो इससे बड़ा कोई गिफ्ट नहीं होगा, क्योंकि आपको मेहनत कम करनी है और आप लोगों को इसमें वर्दी मिलने के पूरे पूरे आसार हैं। चालीस हजार के आसपास vacancy है, अपने आप में बहुत बढ़िया, बहुत बड़ी है, बहुत अच्छी जॉब होती है। मेरे हिसाब से हर व्यक्ति जो चाहता है कि सर मैं इस बार जॉब लेना चाहता हूं, उन सबको ये फॉर्म अप्लाई करके पूरी लगन मेहनत के साथ जुड़ना चाहिए। आपको सिलेक्शन हम दिलवाएंगे, आप हमारे साथ अगर पूरी मेहनत करने के लिए तैयार हैं तो। ठीक है, अलग से भी अगर आप कोई मान लीजिए एसएससी की तैयारी कर रहे हैं और एसएससी की सीजीएल, सीएचएसएल और बाकी एग्जाम्स को भी देख रहे हैं, तो फिर आप एसएससी फाउंडेशन बैच ले सकते हैं। ये भी कंप्लीट वीओडी बैच है, यहाँ लाइव लिखा हुआ है लेकिन ये कंप्लीट हो चुका है, कुछ क्लासेस कुछ दिन में खत्म हो जाएगी, तो आप अपने हिसाब से सभी क्लासेस कंप्लीट देख सकते हैं। ये 24 मंथ के लिए 799 में मिल रहा है, लेकिन जैसा कि मैंने आपसे कहा कि आप शिक्षक दिवस वाला कूपन कोड यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। मैं अभी आपको बताता हूँ कूपन कोड क्या है, और इसमें भी एक्स्ट्रा थर्टी परसेंट के आप डिस्काउंट ले सकते हैं। वैसे ही मध्य प्रदेश के सभी स्टूडेंट के लिए मध्य प्रदेश का कंप्लीट व्यापम फाउंडेशन योद्धा बैच हमने लॉन्च किया था, ये तो लाइव भी चल रहा है, तो इसमें भी आप एक्स्ट्रा थर्टी परसेंट का डिस्काउंट ले सकते हैं। ठीक है सर, आगे अगर हम बात करें तो हमने एक बैच लॉन्च किया था अभी दो दिन पहले, एक कॉम्बो बैच, मैथ्स का और रीजनिंग का फाउंडेशन कंप्लीट बैच था, कॉम्बो बैच। इस कॉम्बो बैच को हमने फाइव नाइनटी नाइन इसकी फीस रखी थी, लेकिन इस बैच में भी आप शिक्षक दिवस वाला कूपन कोड अप्लाई कर सकते हैं। हर बैच में आप शिक्षक दिवस वाला कूपन कोड अप्लाई कर सकते हैं, आपको थर्टी परसेंट की एक्स्ट्रा छूट मिलेगी। और वो कूपन कोड क्या है सर? वो कूपन कोड है Guru thirty, capital G U R U three zero thirty. आपको इसके अलावा कोई स्पेस नहीं लगाना है, कोई स्मॉल लेटर नहीं लिखना है, गुरु थर्टी आपको कूपन कोड अप्लाई करना है, बैच को परचेस करना है। आपका कंप्लीट बैच उसी समय तत्काल एक्टिव होगा। My course में आपको कोर्स शो होगा, सारे वीडियो, पीडीएफ, प्रैक्टिस क्लास सब कुछ एक साथ आपको मिल जाएगा। ठीक है साहब, तो यह मौका आज का है, आप गवाए ना। बाकी SSC GD के लिए हमने जो यूट्यूब पर क्लासेस शुरू कर रहे हैं, आप लोगों को मैंने पहले बता चुका हूं, सुबह दस बजे मेरी मंडे से क्लासेस शुरू हो जाएगी, जिसमें मैं टॉपिक वाइज पढ़ाने वाला हूं, चैप्टर वाइज पढ़ाने वाला हूं, और शाम को सात से आठ के बीच में एक मैथ्स की वीडियो आप लोगों को डेली मिलने वाली है, जो कि दीपक सर आपको करवाने वाले हैं, बहुत ही शानदार टॉपिक वाइज, और उसमें भी आप लोगों के एसएससी के सारे क्वेश्चंस को हम कवर करेंगे। ठीक है सर, थर्टी नाइन रुपीज वाली टेस्ट सीरीज के बारे में आप जानते होंगे, दुनिया भर की इसमें टेस्ट सीरीज है, जिसमें SSC GD की भी एक्स्ट्रा टेस्ट सीरीज और प्रीवियस ईयर पेपर भी है। ठीक है, तो जब आप कोर्स लेंगे तो उसके साथ भी ये इंक्लूड होकर थर्टी नाइन वाला बताएगा। अगर आपको ये भी चाहिए साथ में तो आप एक साथ दोनों को ले सकते हैं, चाहें तो इसको स्किप करके आप सिर्फ कोर्स को भी परचेस कर सकते हैं। चलिए, अगर मेरे द्वारा जो जानकारी दी गई है उसमें अगर कोई कमी है तो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपकी कमेंट का जरूर जवाब दूंगा। बाकी हेल्पलाइन नंबर nine seven double five zero seven three double six zero है, अगर कोई और जानकारी चाहिए तो आप मुझसे इस पर कांटेक्ट करें, मैं आप लोगों का बिल्कुल कॉल रिसीव करूंगा या व्हाट्सएप पर आपको रिप्लाई करूंगा। ठीक है, SSC GD इस बार निकालना है, दो हज़ार पच्चीस के जनवरी फरवरी में आप लोगों का ये सपना साकार होना चाहिए। हम लगे हुए पूरी मेहनत के साथ, अब आपकी बारी है। जय हिंद, जय भारत।